Hey guys, first of all welcome back to my channel MSA Talks. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल MSA Talks पर। तो जैसा कि हर तरह की अपडेट पल पल आप लोगों को अपडेट करते रहता है, तो एक नया अपडेट आ रहा है। झारखंड नई नियुक्ति नियमावली जब से बनी है तब से लेकर लोगों और स्टूडेंट्स में खासा कन्फ्यूजन देखा गया है। जैसा कि आप सभी को बता दें कि झारखंड नई नियुक्ति नियमावली में JSSC यानी कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं में अब होने वाली जो भाषा का चयन है उसमें 12 भाषा चिन्हित किया गया है, जिसमें जनजातीय भाषा और क्षेत्रीय भाषा उसमें चिन्हित किया गया है। और इसी को लेकर झारखंड के मंत्री जी की भी अपील आया है, तो लिखित लेटर के माध्यम से अपील आया है कि दो भाषा को जोड़ने की अपील किया गया है। ठीक है, तो जब से नई नियुक्ति बनी है भाषा को लेकर ही बहुत सारा कन्फ्यूजन आ रहा है और इसी को लेकर हर तरफ से लोगों का बयान भी आ रहा है, सोशल मीडिया में भी काफ़ी देखने को मिल रहा है। तो चलिए इसी के इसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से बस इतना ही रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ इसी तरह से झारखंड से जुड़े हर तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आप लोगों के लिए इस तरह का वीडियो हम बनाते रहे। तो पल पल के अपडेट आप लोगों को देते रहेंगे। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने जा रहे हैं झारखंड के एक मंत्री के जो मिथिलेश कुमार ठाकुर जी है, तो झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री भी है। उन्होंने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को लिखित ले, लेटर लिखा है और उसमें दो भाषा को शामिल करने के लिए कहा गया है। उससे पहले आप लोगों को बता दें कि झारखंड कैबिनेट बैठक में टोटल 12 क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा को चिन्हित करके स्वीकृति दी गई है, जिसमें हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत को हटा दिया गया है। और इसी को लेकर चारों तरफ से सोशल मीडिया और बाकी और भी अलग-अलग पार्टियों में भी अलग-अलग राय देखने को मिल रही है। लेकिन हम इसमें बात करने जा रहे हैं झारखंड में जो कैबिनेट बैठक में जो नई नियुक्ति नियुक्ति नियमावली बनी है उसमें 12 क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा को जो स्वीकृति दी गई है उसमें दो और भाषा को स्वीकृति दिलाने के लिए ही झारखंड के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर जी ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को मतलब लेटर लिखा है, जिसमें भोजपुरी तथा मगही, आपको एक बार और बता दें, भोजपुरी और मगही भाषा को क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में शामिल करने के लिए ही लेटर लिखा है। इसमें यह बताया गया है इसके पीछे कारण कि जितने भी चिन्हित क्षेत्रीय भाषा है 12, उसमें पलामू प्रमंडल के 3 जिलों तथा चतरा जिले में प्रमुखता से उपयोग की जाने वाली क्षेत्रीय भाषाएं भोजपुरी तथा मगही भाषा शामिल नहीं है और भोजपुरी तथा मगही भाषा को क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में सम्मिलित नहीं किए जाने के कारण पलामू प्रमंडल के तीनों जिलों तथा चतरा के अभ्यर्थियों को चयन में समान अवसर प्राप्त नहीं हो सकेगा। इस तरह के लेटर लिखा गया है मिथिलेश कुमार ठाकुर, जो कि झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री है, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को। क्योंकि आपको बता दें कि पिछले दिनों जब नई नियुक्ति नियमावली बनी है तो अलग-अलग पार्टियों की अलग-अलग राय भी आ रही है, सोशल मीडिया में अलग-अलग राय भी आ रहा है स्टूडेंट्स के द्वारा। लेकिन इसमें जो लेटर में बात किया गया है भोजपुरी तथा मगही भाषा को जोड़ने के लिए कहा गया है, क्योंकि जो इसके पीछे कारण ये दिया गया है कि पलामू प्रमंडल के जितने भी जिले हैं, 3 जिले और चतरा जिले में जो प्रमुखता से बोले जाने वाली भाषा भोजपुरी एवं मगही भाषा है उसको शामिल नहीं किया गया है। और इसी के लिए लेटर लिखा है कि भोजपुरी और मगही भाषा को नई नियुक्ति नियमावली जो झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षा होती है उसमें शामिल करने के लिए कहा गया है, क्योंकि इसे पीछे भी दिया गया है कि अगर ये नहीं होता है तो फिर इसमें समान अवसर प्राप्त नहीं हो सकेगा। ठीक है, तो ये जो अपडेट है ये मिथिलेश कुमार ठाकुर जी का, जो कि पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री है, इन्होंने ही लेटर लिखा है। तो ये तो रहा लेटेस्ट अपडेट जो आप लोगों को तक जानकारी पहुंचाना था। तो इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा, क्योंकि झारखंड से जुड़े जेटेट, JPSC, JSSC या फिर किसी भी तरह के पंचायत सचिव, सिपाही भर्ती, स्पेशल ब्रांच, हर तरह की अपडेट आप लोगों तक पल पल पहुंचाते रहते हैं। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।